ओम श्यांती, हम भगवान के बच्चे हैं, सर्व स्रेष्ट कुल के महान आत्माएं हैं, भगवान के बच्चे ही यदि खुश नहीं रहेंगे, तो संसार में भला और कौन खुशी में जूमेगा, जिने स्वयम भगवान मिलते हों, जिन ही ज्यान का सर्व स्रेष्ट खजाना मिल गया हो, जिन के लिए स्वयम भगविधाता स्रेष्ट भग लेकर आ गया हो, उन्हें तो सदा खुशी में डांस करते रहना चाहिए, लेकिन मन के व्यत संकल्प, मन का भारीपन, इस खुशी और आनंद के अनुभव से दूर लगता है, तो एक बात तो है, स्वयम को उन्जनों से मुक्त रखना, उसमें तो बहुत ज्यान की शक्ती चाहिए, लेकिन दूसरी इंपोर्टेंट बात है, कि हम अपनी दिन चरिया में रोज सवेरे चार से आठ बजे के समय को इतना सुन्दर व्यतीत करें, विंग भिन अ मन आनंद से भरपूर हो जाए, खुसी में मन डांस करने लगे, ऐसी स्थिति यदी हम बनाते हैं, तो तारा दिन मन स्वत ही उल्जनों से मुक्त रहेगा, व्यर्थ से मुक्त रहेगा, स्रेश्ट विचारों में रहेगा, इश्वरिय नशे में रहेगा, तो आज्जरा इश किस्वरी नशे को जागरित रक्षें, स्वयम भगवान आया है हमें स्वरक की राजाई देने के लिए, अपनी राजाई को सामने देखें, हम जाकर महां राज करेंगे, सोने के मेहल बनाएंगे, हीरों की चमक से, हमारे मेहल रात कोभी बहुत बहुत चमकते होंगे, अथाधन संपदा हमारे पास होगी ये खाने कमाने की चिंता बच्चों की पालना की चिंता घिम्मेदारियों का बोज सभी से हम लंबे काल के लिए मुख्थ हो जाएंगे अपने को अपने इस्वधिये प्राप्तियों की याद दिलाया करें खुषी के संकल्प अपने मन में क्रियेट किया करें बहुत खुषी की सोगात खुषी का खजाना हमारे पास है हम उसे अलमारी में बस्द करके न रख दें उसे खोलें और देखें कि हम जैसा खुष नसीब तो संसार में कोई भी नहीं है सवेरे सवेरे जिने ज्यान मुरत्पान करने का स्रेष्ट भाग्य बिलता है जिनकी पालना स्वयम वरदाता करते हैं जिनकी जीवन नईया का क्युवया वो सर्वशक्तिवान परमसद गुरु स्वयम बन गया है बहुत हलके भी हो जाएं अपनी जीवन नईया अपने प्राने स्वर के हातों में देकर हलके हो जाएं संकल्प करें बाबा मेरा जीवन तुम्हारे हातों में हमारा परिवार तुम्हारे हातों में हमारी ये जिम्मेदारी ये काम धन्दे सब तुम्हारे हातों में उसके हातों में बागडोर सुप दें उसको अपने कारियों का पार्टनर बना लें तो मन सदा हलका रहने लगेगा अपने मन को हलका रखना ये भी महीन बुद्धी की पहचान है Divine Intellect का ये लक्षन है हम अपनी बुद्धी को स्रेश्ट ज्यान से भर कर ववित्रता के वल से भर कर सुक्स उंज्यान को बुद्धी में रारण करते हुए इसे सुक्स मौर डिवाइन बनाते चलें और बहुत हलके रहते हुए डबल लाइट पर इस्ते स्वरूप की सिटिकी और कदम आगे बढ़ाएं भारी होना घीवन की यात्रा को कस्त में बना देता है जिनके बोज स्वयम भगवान हर रहा है अपने को रोज याद दिलाना है बाबा सामने खड़ा हो कर कह रहा है बच्चे मन के सारे बोज मुझे दे दो हलके हो जाओ रोज बाबा के सामने पहुँचें और बाबा की ये आवाज सुने तो आज सारा दिन अभ्यास करेंगे मेरे जैसा खुश नसीव कोई नहीं अपनी ताप्तियों को जड़ा याद करेंगे चार-पांच बार और मैं डबल लाइट फरिष्टा हूँ बाबा की पवित्र तेरने मुझे पर पड़ रही है हर घंते में ये दोनों बाते एक बार अवस्याद करेंगे अभ्यास में लाएंगे ओम चांती